नमस्कार, आप देख रहे हैं EK News24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। lok sabha chunav की सरगर्मी तेज हो गई है। भोजपुरी म्यूजिक की दुनिया के लोकप्रिय सितारे pawan singh हैं, उन्हें बीजेपी ने आसनसोल सीट से उम्मीदवार बनाया था, लेकिन तृणमूल कांग्रेस की तरफ से विवाद खड़ा करने के बाद उन्हें खुद से उस सीट से हटना पड़ा। खबर को पूरे विस्तार से जानेंगे, उससे पहले आपको बता दूं कि pawan singh ने भोजपुर क्षेत्र की आरा सीट से चुनाव लड़ने की कोशिश भी की थी, लेकिन इसमें कामयाब नहीं हुए। काराकाट लोकसभा क्षेत्र में बीजेपी की सहयोगी पार्टी के नेता Upendra Kushwaha चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। जी हां, आपको बता दूं, उनके खिलाफ विपक्षी महागठबंधन के उम्मीदवार सीपीआई एमएल नेता Raja Ram Singh कड़ी टक्कर देने की तैयारी में। भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री के एक और सितारे Gunjan सिंह भी निर्दलीय के तौर पर नामांकन पत्र दाखिल कर बीजेपी की राह में रोड़ा बन सकते हैं। भोजपुरी म्यूजिक के दुनिया के लोकप्रिय सितारे pawan singh हैं, उन्हें बीजेपी ने आसनसोल सीट से उम्मीदवार बनाया था, लेकिन तृणमूल कांग्रेस की तरफ से विवाद खड़ा करने के बाद उन्हें खुद से उस सीट से हटना पड़ा। तब pawan singh ने भोजपुर क्षेत्र की आरा सीट से चुनाव लड़ने की कोशिश की थी, लेकिन इसमें कामयाब नहीं हुए। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार निराश Pawan ने कुछ दिन पहले बसपा नेता मायावती से मुलाकात की। कयास लगाए जा रहे थे कि वह बिहार की काराकाट सीट से बीएसपी के उम्मीदवार हो सकते हैं, लेकिन pawan singh काराकाट सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ेंगे। काराकाट लोकसभा क्षेत्र में बीजेपी के सहयोगी पार्टी के नेता Upendra Kushwaha चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। उनके खिलाफ विपक्षी महागठबंधन के उम्मीदवार सीपीआई एमएल नेता Raja Ram Singh कड़ी टक्कर देने की तैयारी में है। ऐसे समय में मोदी समर्थक भोजपुरी स्टार pawan singh मंच पर दिखे। कई लोगों को लगता है कि घायल बाघ Pawan अपनी लोकप्रियता का इस्तेमाल बीजेपी गठबंधन के खिलाफ करना चाहेंगे। भोजपुरी म्यूजिक इंडस्ट्री के एक और सितारे Gunjan सिंह भी निर्दलीय के तौर पर नामांकन पत्र दाखिल कर बीजेपी की राह में रोड़ा बन सकते हैं। वह नवादा लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। भगवा खेमे में यह चिंता जायज है कि Gunjan इस सीट से लड़ेंगे और बीजेपी के वोट काटेंगे। हालांकि नवादा में प्रतिद्वंदी राजद के बीच तीखे मतभेद से बीजेपी को काफी राहत मिल रही है। राजद ने यहां श्रवण कुशवाहा को मैदान में उतारा है, लेकिन पार्टी के असंतुष्ट उम्मीदवार विनोद यादव निर्दलीय चुनाव मैदान में उतर गए, जिससे महागठबंधन में असहजता पैदा हो गई। कसावा विधानसभा क्षेत्र के दो विधानसभा और जौली और नवादा के राजद विधायकों ने नाराज उम्मीदवारों के लिए खुलकर प्रचार करना शुरू कर दिया है। जब भोजपुरी सिंगर Gunjan सिंह नवादा में अपना नामांकन पत्र जमा करने आए तो उनके साथ बिहार के यूट्यूबर मनीष कश्यप भी थे।
तमिलनाडु में बिहार के प्रवासी श्रमिकों पर हमले के कश्यप के वीडियो ने विवाद पैदा कर दिया। तमिलनाडु पुलिस ने वीडियो को फर्जी बताते हुए कश्यप को गिरफ्तार भी कर लिया था, लेकिन बिहार सरकार ने भी उनके खिलाफ कार्रवाई की। नौ महीने जेल में बिताने के बाद अब वह चुनावी की समर में है। अब देखने वाली बात यह होगी कि आखिर pawan singh और Gunjan सिंह चुनाव में टिक पाएंगे या नहीं। pawan singh काराकाट से चुनाव लड़ रहे हैं और Gunjan सिंह नवादा से। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या ये दोनों जीत पाएंगे या फिर इन्हें हार का सामना करना पड़ेगा। तो जैसा कि आपने सुना, karakat lok sabha क्षेत्र में बीजेपी के सहयोगी पार्टी के नेता Upendra Kushwaha चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। उनके खिलाफ विपक्षी महागठबंधन के उम्मीदवार सीपीआई एमएल नेता Raja Ram Singh कड़ी टक्कर देने की तैयारी में। ऐसे समय में मोदी समर्थक भोजपुरी स्टार pawan singh मंच पर दिखे। कई लोगों को लगता है कि घायल बाघ Pawan अपनी लोकप्रियता का इस्तेमाल बीजेपी गठबंधन के खिलाफ करना चाहेंगे। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Eknews24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल eknews24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे Facebook पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।